दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो TRS Clips हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। मुझे आपसे सवाल नहीं पूछना, I want you to take the reins of this episode sir. पर मैं आपसे ये ज़रूर कहूँगा कि बहुत लोगों को ऑपरेशन ब्लू स्टार के बारे में और गहराई से जानना है, uh, khalistan कंस्पिरेसी के बारे में और गहराई से जानना है। आपने किताब भी लिखी है, पर अगर आपको इस कहानी को रिले करना है ऑडियंस तक, तो आप इस कहानी की शुरुआत कहाँ से करोगे?
एक्चुअली मैंने शुरुआत वहीं से की जब सिक्किम की मर्जर ख़त्म हुई पचहत्तर में मई में, तो मुझे कहा गया कि आप ऑटवा में, कनाडा का कैपिटल है, वहाँ पर इंडियन हाई कमीशन, जो एम्बेसी बाकी जगह होती है, जो कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ में हाई कमीशन कहते हैं उसको, एम्बेसी को, तो वहाँ फर्स्ट सेक्रेटरी बन के जाओगे।
जी।
तो मैं दिल्ली आ गया। तो हम कनाडा में मैं उन्नीस सौ छिहत्तर सितंबर से लेके उन्नीस सौ उनासी सितंबर तीन साल तक रहा मैं। तो khalistan की मैं ये बतलाना चाहता हूँ कि ये पहले कोई चीज़ थी नहीं तो सडनली आया कैसे, ये नया सब्जेक्ट कैसे बना है ना, उसके लिए मैंने आपको बतलाना।
हाँ जी।
तो मैं वहाँ गया कनाडा में, सब जगह घूमा, बहुत बड़ा कंट्री है, एक साइड से दूसरी साइड पाँच छः डिफरेंट टाइम जोन्स हैं, हैलीफैक्स से लेके Vancouver, by road by air, हर शहर में गया मैं।
ये सेवेंटीज़ में तो?
मैं 1976 से लेके छिहत्तर से लेके उनासी तक।
ओके।
तो क्योंकि सिक्किम में ख़त्म कर दिया, मई 1975 में मर्ज किया, फरवरी वहाँ से चल दिया मैं छिहत्तर में। कुछ दिल्ली रहा तो यहाँ छिहत्तर सितंबर में आया और तीन साल तक आके रहा यहाँ पर।
हाँ जी।
तीन साल में मैं बहुत लोगों को जानने लगा, पंजाबियों को, हिंदियों, हिंदूज़ को, सिखों को। तो मुझे सिर्फ यही पता लगा कि सारे कनाडा में सिर्फ दो ही आदमी जो khalistan की प्रचार करते थे या बात करते थे। एक तो बड़े नेक पाक आदमी थे प्रोफेसर उदय सिंह, वो मैथमेटिक्स पढ़ाते थे लॉरेंशियन यूनिवर्सिटी टोरंटो के नज़दीक। दूसरे था कुलदीप सिंह सोढी, जो अपने आप को कहता था काउंसिल जनरल ऑफ khalistan, वो भी टोरंटो में था, मगर वो जो था जगजीत सिंह चौहान का आदमी था। ये जगजीत सिंह चौहान जो है ना, ये khalistan का सबसे बड़ा प्रोटैगनिस्ट जो बाहर जाके बातें करता था। तो ये आमतौर पर जगजीत सिंह चौहान को समझते थे कि ये आईएसआई का एजेंट है, और ये कुछ लोग जो यूएस के रिपब्लिकन सेनेटर्स थे उनके साथ भी था बहुत बड़ा। बाद में जाके न्यूयॉर्क टाइम में इसने फुल पेज एड, एड दिया khalistan के बारे में। तो ये लोगों को पता था कि कुलदीप सिंह सोढी उसका आदमी है, तो आईएसआई से पैसे मिलते हैं। तो उसकी कितनी कितनी
इन इन दोनों का लॉजिक क्या था, इनकी रीजनिंग क्या थी?
रीज़न तो वो जो उदय सिंह तो कहता था कि सिखों को तो तभी होगा कि हिंदू जो एक स्टेट है वो सिखों के बारे में ज़्यादा कुछ कर नहीं रही, सिखों को फ़ायदा तभी होगा कि अगर khalistan बच जाएगा।
लॉजिक क्या है मतलब इन लोगों
नहीं, लॉजिक तो यही है कि कुछ लोग जो है ना, मैं देखो पंजाब में पैदा हुआ, पंजाब में रहा, दो साल पढ़ाया भी कॉलेज में आईपीएस आने से पहले। मुझे चार पांच आदमी ही मैं सुना था उनके बारे में, जानता था। सबसे ज़्यादा बड़ा तो कपूर सिंह आईसीएस ऑफिसर थे जो डिसमिस हो गए, जिनके बारे में कहा जाता है कि एक आनंदपुर साहब रेजोल्यूशन इन्होंने लिखा था, जो डेवोल्यूशन ऑफ पावर कि स्टेट को डिवॉल्व करो, ये अकेला पंजाब के बारे में नहीं, हर स्टेट के बारे में। तो ये सबसे बड़े इसी यही बात करते थे। इनके चेले चापटे बहुत बन गए, पाँच दस और। एक तो दूसरा जगजीत सिंह चौहान था, वो मैं आपको बतला ही दिया कि I S I का। तीसरा सिमरनजीत सिंह मान I P S officer था, जो अब भी चल रहा है। तो चौथे डॉक्टर सोहन सिंह थे, डायरेक्टर जनरल पब्लिक हेल्थ, हमसे रिलेटेड थे वो। तो वो भी ऐसी बातें, तो इनका लॉजिक कुछ नहीं है। ये तो ये है कि सिखों का राज होना ज़रूरी है, उनको पूछ नहीं रहा, हिंदू जो है मेजोरिटी में है सिखों के। तो ये पंजाब की जो पॉलिटिक्स है वो एक तो गांव की बेस्ड है, अकालियों की पॉलिटिक्स जो सिखों से है, और पंजाब में जो शहरी पॉलिटिक्स थी पहले ज़माने में, जो शुरू शुरू में सेवेंटीज़ में जनता पार्टी जो बीजेपी की प्रकर्सर, तो जनरली इन दोनों की जॉइंट गवर्नमेंट बनती थी, कोalition गवर्नमेंट।
जी।
तो जैसे 1977 इमरजेंसी के बाद पंजाब में इलेक्शन हुई, तो जो जैल सिंह जो है वो हार गए इलेक्शन, उधर हो गए बादल की सरकार बन गई, कोalition गवर्नमेंट। तो अगर खालिस्तानी सिख जो khalistan के चक्कर में होते तो जनता पार्टी से अलायंस गवर्नमेंट क्यों बनती, कितना पॉपुलर बेस।
हम्म।
ये चार पांच आदमी बात किया करते थे, कुछ नहीं था इसका
पर क्योंकि नेगेटिविटी पॉजिटिविटी से ज्यादा फैलती है।
वो, वो कोई मतलब वो जोक समझते हैं पंजाब में इसको भी, दिल कनाडा में भी इसको जोक समझते थे, क्या बकवास कर रहा है ये, हंसी मजाक में इनको लिया करते थे, कोई सीरियस तो किसी ने लिया ही नहीं ना।
हम्म।
तो सीरियस तो अभी आहिस्ता मिसेस गांधी ने जब ये इलेक्शन जीतने के लिए khalistan का भिंडरांवाले का मुद्दा खड़ा किया, उसके बाद हुआ। और इस किताब को मैंने जो लिखा है दी khalistan कॉन्स्पिरेसी ये वाली, तो इसको मैंने इसलिए लिखा है कि यंगर जनरेशन जो है ये तो पैदा भी नहीं हुई थी उस वक्त, इनको सुना भी नहीं होगा क्या है, तो समझ में आ जाए, इसलिए मैंने इंटेलिजेंस ऑपरेशन जैसे लिखा जाता है उस तरह से लिखा। और इस इंटेलिजेंस ऑपरेशन के दो हिस्सों में बांटा मैंने, ऑपरेशन वन कर दिया और ऑपरेशन टू कर दिया। तो ऑपरेशन जो जितने भी ऑपरेशन होते हैं, कोई भी हुआ, उसका पर्पस होता है क्यों मैं कर रहा हूँ, है ना, और दूसरा उसकी प्लान मैं कैसे करूँगा इसका, तीसरा ज़रूरी है कि कौन लोग करेंगे, कौन है उसके पीछे करने वाले। तो ऑपरेशन वन का पर्पस ये था कि जैल सिंह के बाद कांग्रेस की जो है गवर्नमेंट हट गई, तो जैल सिंह ने संजय गांधी को कहा 78 के वक्त कि हम अकालियों की जनता पार्टी की गवर्नमेंट में फूट डाल सकते हैं, झगड़ा करवा सकते हैं, अगर कोई ऐसा हम सिख संत खड़ा कर दें खाड़कू टाइप जो बड़ी ऊंची ऊंची बातें करे और वो अकालियों के ऊपर प्रेशर डाले कि वो अकालियों सिखों के मुद्दों को उठाए, क्योंकि जब सिखों के मुद्दे उठाएंगे तो जनता पार्टी हिंदू के हैं तो उनमें डिफरेंसेस हो जाएंगे। तो इसलिए और दूसरा जो है भिंडरांवाले khalistan, ये मेन इशू इन्होंने प्लान ये थी, पर्पस ये था, प्लान करने वाले भिंडरांवाले khalistan इशू खड़ा करेंगे, भिंडरांवाले के थ्रू हिंदुओं के मन में डर पैदा करेंगे उनकी सिक्योरिटी का कि ये तो हमारा, और khalistan इशू का मुद्दा खड़ा कर देंगे ताकि मेजॉरिटी पॉपुलेशन को ये लगे कि देश के टुकड़े होने का डर हो गया, अब तो khalistan बन रहा है। और बाद में हम इसका ये अब मगर ऑपरेशन वन में मैं कनाडा में था जब लोग पूछा करते थे साहब ये भिंडरांवाले से कांग्रेस क्यों कर बातचीत कर रही है, तो उस पीरियड में एक बीजी देशमुख साहब थे आईसीएस ऑफिसर, तो वो एडिशनल सेक्रेटरी होम थे और इंचार्ज थे इंटरनल सिक्योरिटी के।
जी।
तो उन्नीस सौ उनासी में पंजाब में बाई रोड गए, बाद में ये कैबिनेट सेक्रेटरी बन जाते हैं। इन्होंने किताब लिखी है from Poona Poona to prime minister's office, उसमें लिखा है सारा कुछ कि मैं गया सेवेंटी नाइन में, लोग में पंजाब में खेतों में सिख काम कर रहे थे, उन्होंने मेरी बड़ी आवभगत की, खाना वाना खिलाया। फिर वो गोल्डन टेम्पल में गए, वहाँ एस जी पी सी के मेंबरों ने कहा साहब कोई और तो प्रॉब्लम नहीं है, यंग सिख लोग जो हैं धर्म से दूर जा रहे हैं, अपना ऐशो इशरत कर रहे हैं, धर्म उन्होंने छोड़ दिया। और जो लोगों से पूछा कि सब भिंडरांवाला घूम तो रहा है मगर उसका कोई खास असर तो नहीं है। तो अब लुधियाना में हिंदुओं की इंडस्ट्री बहुत है, तो वहाँ रुके इंडस्ट्रियलिस्ट से बात करी हिंदुओं से, उन्होंने कहा साहब यहाँ तो अमन चैन है, कुछ नहीं है यहाँ, जब भिंडरांवाला घूम रहा। तो वापस आके अपने जॉइंट सेक्रेटरी से कहा साहब Punjab is a haven of peace and tranquillity, यहाँ तो बहुत। उस जॉइंट सेक्रेटरी ने कहा साहब मगर अंदर अंदर में बहुत कुछ चल रहा है, अंडर करंट्स हैं जो हमें देखनी चाहिए। कांग्रेस जो है भिंडरांवाले से हॉब नॉब कर रही है, मिल रही है, और बाद में जो भिंडरांवाले के ऊपर टाइगर जो चढ़ गए तो भिंडरांवाला इनको खा जाएगा। तो अंदर से चल रहा था, बाहर कुछ नहीं। ये ऑपरेशन वन जो है ख़त्म होता है, इसको मैंने तो मुझे तो पता नहीं था कैसे कल्टीवेट किया। एक कुलदीप नायर हैं, बड़े वेल नोन रिपोर्टर, मतलब वो गुजर गए, उन्होंने अपनी किताब लिखा बियॉन्ड द लाइंस। उस उसमें किताब में उसने कमलनाथ कमलनाथ से बात करी। कमलनाथ तो अभी है ना जिंदा, जो पॉलिटिशियन जो है।
हम्म।
कमलनाथ ने कहा कि हमने, जैसा संत जैल सिंह ने कहा था ना, बड़ा खाड़कू ऊंची बात, हमने दो संतों की इंटरव्यू करी कि इसमें से कैसा संत मिले। एक संत तो बड़ा ढीला ढाला सा था, मगर भिंडरांवाला बड़ा सख्त था, तो हमने भिंडरांवाले को कल्टीवेट कर लिया।
हम्म, हम्म।
तो भिंडरांवाले को हम पैसे भी भेजते रहते थे टाइम टू टाइम, मगर हमें ये नहीं था पता कि इतना टेररिस्ट इतना बड़ा बन जाएगा। मैंने अपनी किताब में लिखा है कि अंदर से तो चाहते थे ये ऐसा बने, अंदर से तो खुश होते होंगे।
जी।
तो ये जो ऑपरेशन वन का था मुद्दा का उनकी अकालियों की जनता पार्टी की आपस में फुट करनी, वो फूट नहीं डाल पाए, ख़त्म नहीं हुआ ऑपरेशन अच्छी तरह से। एक एक मिनट और और ये जो ना वो इनकी गवर्नमेंट तोड़ सके, ये पर्पज़ था ना, वो नहीं हो पाया।
जी।
और एसजीपीसी की इलेक्शन गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी है जो सिखों के गुरुद्वारों को चलाती है, तो वहाँ सिर्फ भिंडरावाले के चार आदमी आए 104 सीटों में से, और दल खालसा बना नहीं। तो दल खालसा इन्होंने भिंडरावाले ने, जब भिंडरावाले ने khalistan की मांग नहीं ना करी, Bhindranwale has never asked for Khalistan, तो उसने ये कहता था कि बीबी, बीबी कहती थी, इंदिरा गांधी को बीबी कहता था कि बीबी अगर मेरी झोली में डाल देगी तो नाम ही नहीं करूँगा khalistan को। तो जैल सिंह वगैरह संजय को लगा कि मैंने तो धर्म प्रचार के लिए तो हमने खड़ा नहीं किया इसको, हम तो पॉलिटिकल मुद्दे खड़े करने। जब भिंडरावाले ने khalistan नहीं की तो जैल सिंह ने दल खालसा खड़ा कर दिया नाम उन्नीस सौ उनासी में, जिसकी रोमा होटल में चंडीगढ़ में मीटिंग हुई, उसके पैसे जैल सिंह ने छः सौ रुपये दिया।
हम्म।
फिर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, उन्होंने उनकी भी पैसे दिए कांग्रेस लीडर ने। और यही दल खालसा जो है उन्नीस सौ इक्यासी सितंबर में इंडियन एयरलाइंस की फ़्लाइट जो है श्रीनगर टू दिल्ली को हाईजैक कर लेता है। इनका सबसे बड़ा लीडर गजेंद्र सिंह था, वो पाकिस्तान चला जाता है। और उनकी एक डिमांड थी कि भिंडरावाले को रिलीज़ करो। भिंडरावाले को पकड़ लिया था लाला जगत नारायण के मर्डर में।
हम्म।
अब दल खालसा खाल-, khalistan की बात कर रहा है, इधर भिंडरावाले को, तो लोगों में विश्वास हो गया कि ये तो दल खालसा भिंडरावाले की पार्टी है, तो इस तरह। मगर फिर भी प्रचार किया भिंडरावाले ने कांग्रेस के तीन एम पीओं के लिए टीमें, तो कुछ खास चला नहीं। मगर एक फ़ायदा हुआ कि इनको संजय और जैल सिंह वगैरह कमलनाथ मिसेस गांधी को लगा कि भिंडरावाला अब तैयार है बड़े काम के लिए।
दोस्तों TRS clips हिंदी को अगर सपोर्ट करना है तो ऐसे वीडियोस दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। TRS हिंदी बहुत जल्द लौट के आएगा।